आज हम बनाने जा रहे हैं कॉलर, स्टेंड कॉलर की ड्राफ्टिंग और नहेरू कॉलर या मंदर इन कॉलर या हाफ कॉलर इन सब की ड्राफ्टिंग कुछ देखें, शुरू करते हैं एक स्टेट लाइन रो करते हैं सबसे पहले इस तरीके से हमें जो मेजर्मेंट चाहिए स्टेंड कॉलर के लिए सबसे पहली लेंथ है लेंथ लेनी हैं हमें हाफ उफ नेक लाइन जो नेक लाइन है हमारी टोटर उसका हाफ लेना है तो यह हैं हमारी नेक लाइन तो इसका हम लोग हाफ लेंगे मैं इसको पिंक कर चुकी हूँ आप देखें इस तरीके से अब ही हम लेते हैं यह चेक करते हैं कि हमारी नेक कितने हैं इस तरीके से आप नेक की लेंद चेक कीजिए ये हाफ नेक की लेंद आएगी जब चेक करते हैं तब लगबग 8.25 तक है तो हमारे नेक की लेंद है हाफ नेक लेंद है 8.25 पर मारक करते हैं इस तरह के से अभी करते हैं हम कॉलर की विट कॉलर की लेंद तो हो चुकी है भी पॉइंट 25 इंच ये नेखलेंड का half है और जो विध थे 10 कॉलर में वो होती है 1.5 इंच ये fix है कोई जरुदी नहीं कि आफ 1.5 इंच ही लें आप अगर कम लेना चाहते हैं तो कम कर सकते हैं पर पहले ये 1.5 पर द्रॉ कीजिए उसके बाद में उसको ट्रेम करके तो आप कम कर सकते हैं वह आगी देखिए अभी पहले हम लोग ट्रॉ करते हैं ये विद् हमारी हमें विद् लेनी है 1.5 इंच तो 1.5 इंच पर इस तरीकी से ये सारे लाइन ड्रो करते है अभी इन सब को मिला दोए वन एन हाफ इंच का यह हुआ वन एन हाफ इंच के लिए अभी कॉलर की ड्राफ्टिंग कैसे होगी देखे देखे अभी ड्राफ्टिंग कॉलर की ड्राफ्टिंग के लिए आपको यहां से यह जो हिस्सा है यह बॉर्टम का हि हाफ इंच पर एक मार्क देना है यह हुआ हाफ इंच पर एक मार्क इस डॉट को इस बॉटम की लाइन से मिलाना है बॉटम की लाइन का सेंटर यह एक पर फाइंच पर है तो हमें इसके सेंटर भाग पर एक मार्क देना है यह है हमारा सेंटर का भाग और यहां पर यह half inch पर एक mark दिया है तो इसको यहां से मिलाते हुए curve की तरह इस तरीके से मिलाएंगे हम अभी यहां से आपको देखे यह वाला जो हिस्ता है यहां आपको 0.25 inch पर एक mark देना है यह है हमारा 0.25 inch 0.25 inch और इस point को इस point से मिलाना है और यह जो line मिलाएंगे इसको थोड़ा सा आगे लिखकर जाना है आगे कितने लिखकर जाना है यह जो width है हमारी 1.5 inch यानि 1.5 inch की width है कॉलर की इसमें आपको 0.25 inch less करना है तो 0.25 inch less करेंगी तो आएका हमारा 1.25 inch तो यह जो line यहां से इसको मिलाते हैं जब देखें साइके से अभी इस line को आगे बढ़ाना है वो यह जो total यहां से जो line यह जो जो होगी वो 1.25 inch की होनी चाहिए इसलिए हम लोग यहां तक इसको मिलाते हैं यह हमारा 1.25 inch पर यह एक line यह जो line यहां से यहां तक है 1.25 inch की है यहां से यहां तक का हिस्सा हाँ 1.25 inch का है यहां से यहां तक का हिस्सा 1.25 inch का यहां से यहां तक का हिस्सा है 1.25 inch का यह जो point है इस neck line यह जो half neck line हमें mark किया है इसका जो center का भागे वो अभी यह इस तरह के से आया है तो इसको हल्का सा curve देते हुए यह देखिए और यह हो गया हमारा स्टैंड कॉलर अभी इसमें अगर आप यह इसी तरीकी से नहीं रखना चाहते हैं अगर राउंड चाहते हैं तो इसी भाग में आपको यह हरका सा कॉल देना है और और ज़्यादा कॉल देना है और तो वेराइटी जो क्रियाटीविटी है वो आपकी बहुत कुछ हो सकती है kowler में कोव फिक्स नहीं है कि आप यही kowler है यही इसको जमादो मतलब इसको ही लगादो कोई जोलरी नहीं है आपकी इच्छा है आप इसमें क्या change करना चाहते हैं आप इसमें स्टॉीठार्ट की शेप लेना चाहते हैं आप् поддерж की तरीकिसे यहां तक वी यह इस पॉंट को इस पॉंट से ले जा कर यहां तक मिलाना चाहते हैं आपकी मर्जी है आप क्या नया innovative करते हैं जो basics है वो इस तरीके से होगा stand collar का तो यह width है हमारे one and half inch एक छोटा सा रीक है one and half inch का यह width है यह हाफ औफ नेक लाइन हमारे जो भी आप कुर्टी टॉप या ब्लाउस या कुछ में किसी में भी डार रहे हैं वो यह सेंटर है इस भाग का यहां से यहां तक के हिसे का सेंटर का पॉइंट है यहां से यहां तक है यह हाफ इंच और यहां से यहां तक है पॉइंट टूफा इंच और यहां से यहां तक जो लाइन बनती है इस पॉइंट को पहले इस पॉइंट से मिलाते हैं और यहां से आगे लिग कर जाते हैं वो उसकी लाइन विथ होती है one and half inch मैं से point to find less करते हैं तो one point to find आता है तो यह इस तरी के से यह line draw होती है इसको भी यहां से shape देते हैं बस अगर आप चाहते हैं यहां पर round shape देना तो आप यहां round दीजी अगर आप इसको round कम देना चाहते हैं यहां से कम दे दीजी यह सब आपकी माजी है और इसको हम कट कर देते हैं देखें इकट होने के बाद हमारा collar इस तरी के से रहेगा यहां से थोड़ा सा कम होता है और यहां से थोड़ा सा ब्रॉड होता है तो अगर आप यहां पर कव देना चाहते हैं तो कुछ अलग नहीं होगा यहीं से एक shape दीजी यह कव में हो जाएगा थोड़ा ज्यादा कव देना चाहते हैं तो यहां से यहां तक दे दीजी यह आपकी मर्जी है कुछ भी तो नॉर्मल जो stand collar यह इस तरी के से रहेगा यह देखें आप जब इसको attach करेंगे आपके जो भी apparel में जो बना रहे हैं उसमें तो यह इस तरी के से रहेगा तो एक simple सा drafting है stand collar में कुछ नया नहीं है पर बहुत तो चलता है अभी एक चीज जो अगर आप यह इतनी width नहीं रखना चाहते हैं कम रखना चाहते हैं तो इसकी लिए क्या करना होगा यह तो हिस्सा हमारा bottom का है यह वाला हिस्सा यह neckline में attach होगा आपको अबर कम चाहिए थोड़ा कम करना है तो आप यहां से कम केजिए इस हिस्से से थोड़ा सा कम कर दीजिए suppose आप चाहते हैं एक इंच का ही हो आपका collar तो यहाँ पर यह वरन हाफ इंच का है तो आपको हाफ आप इंच सब में less करना होगा और अगर उसे कम चाहते है इतना कम तो आच्छा भी नहीं लगेगा देखे इस ताइके से हाफ इंच पर सब और मार्क कीजिए उपर के हिस्से में है आज इन सब को कट कीजिए जाइन करते हुए तो यह जो जो सारी डॉट है उन सब को जाइन कीजिए और उनको कट कर देजिए यह लाइन रोगी है मैंने और इसको हम कट कर देते हैं रहेगा वान इंज का स्टैंड कॉलर और इतना काफी है यह आप जब लगाएंगे आपकी कुर्टी ब्लाउज या कहें भी यह इस तरही के से रहेगा एकदम सही रहेगा और एक चीज़ यह है कि यह सिर्फ इंटरफेसिंग के लिए है यानि कि जो कैन्वास आपको कट करना है तो वो इतना ही होना चाहिए जो सिम अलाउंस है वो अलग रहेगा आपको सिम अलाउंस अलग रखना होगा यह सिर्फ इंटरफेसिंग जो कैन्वास से उतना है अगर आप चाहते हैं कि interfacing नहीं आपका कपड़ा ऑलरेडी थुढ़ा थिक है और आप interfacing नहीं डालना चाहते है तो आप इस הסब से ہी do die कि इसमें interfacing अलरेडी एड रहे और बाइड तो चलिए अभी दूसरी बारी हए हमारी नहर कॉलर या मंदरिन कॉलर उसकी द्राफिंग देते हैं एक चीज की यह जो स्टैंड कॉलर है ही जैसे अभी हमने ड्राफ्ट किया है तो कई बार अभी चाइनिज कॉलर और बोलते हैं हाफ कॉलर इन सब में इतनी ज्यादा वैराइटी नहीं है कि बहुत ज्यादा हाड नह कि इनको क्या किया जाए या कैसे होगा ऐसा कुछ नहीं है यहां से यहां तक नेक लाइन है यहां तक पूरा नहीं है इतना ही है तो इसमें होता क्या है कि इतना तो आपका नेक लाइन रहेगा और बाकी का जो है सारा यह कॉलर रहता है तो इन सब में यह चीज रहेगी कि डाप्टिंग जो आप करेंगे शुरू करेंगे वो नेक लाइन वो इधर से शुरू कीजिए जैसे आपको यहां यहां तक ही चाहिए आपको अपना कॉलर तो आपको यहां से जितना चाहिए यानि कि यहां तक चाहिए या कुछ जो अलग-अलग तरीके होते हैं देखे जैस अलग अलग शेप देते हैं जैसे हम लोग नेक लाइन पर यहां से वी शेप दे दिया या फिर यहां से हलका सा राउंड दे दिया तो आप यहां तक अगर आप यह कॉलर चाहते हैं तो इस फिर आपकी नेकलाइन की आपका कॉलर यह तक आए यहां तक आए और अगर जैसे अभी यह वारा नेक था तो इसमें पूरा नेक ही इस तरह की से है पर उस ही मैं ये half तक ही एक color लिया है तो आपको यहां तक ही measure करने है neck line back और neck की जो neck line है वो इस त़रेकी से ही measure करने है दीखें, ये हमारा color है तो अभी यहां से ये जो neck line है ये इतनी पूरी है पर पूरी check नहीं करने होते हैं यहीं से यहां तक इतनी चेक करने हैं इस तरीके से आपको यहां से यहां तक मेजर करना होगा यह इस तरीके से रहेगा बागी का कॉलर की राप्टिंग उसी तरीके से रहेगी जैसे अभी हमने की है तो यह सिर्फ पूरा गला होता है पूरा बंद गला होता है तो उनके ही measurement कीज़िये और एक चीज वहाँ पर यह होगी कि आप जो back की neckline का हिस्टा है वो check करना होगा आपको कि back की neck का हिस्टा इतना हा रहा है और front में आपको इतना रखना है तो जो front का हिस्टा यहां पर हमने draft किया है रहेगा यह सेम चीज पर जो cough आता है हम आप हमने जो centre में लिया है यह चीज तो centre में नहीं होगा देखे अब हम लोग measure करते हैं कि إसका neck कितना है तो यह tooter neck तो यहां तक हमें कोई collar रखना भी नहीं है तो इसकी जरुळ भी नहीं है जैसे यहां से जो color add हुआ है तो आपको यहीं से ही check करना है कि आपकी neckline कितनी आ रही है तो हम लोग यहां से check करते हैं तो यह रगबग 6.75 इंच आता है आपका जो color चाहिए उतना अभी देखिए back का हिस्सा कितना है आपका वो आपको check करना है यहां से आपको color का back का हिस्सा 4 इंच है और total आ रहा है 6.75 इंच कि इसकी drafting एक बार कर लेते हैं एक street line रोकी है हमने 9 drafting के लिए तो 1.5 इंच की हामें यह total width चाहिए और length हमारी है 6.75 इंच यह 6.75 इंच यह जो हिस्सा है यह opening का रहता यानि front opening का तो back का हमारा जो हिस्सा था वो 4 इंच पा था तो हम लोग 4 इंच पर भी एक mark दे रहते हैं यह 4 इंच अभी इस inside lines को मिलाए हमारे 6.75 इंच तक और यहां तक आपको यह है 6.75 इंच अभी देखिए इन दोनों यहां से यहां तक इसको मिला दिया जो ड्राफ्टिंग हमने पिछले कॉलर में किया है वैसे ही रहेगा 1.5 इंच पर यहां पर mark दिया 0.25 इंच पर यहां पर mark देना है और इस line को इस line से मिलाते हुए 1.25 तक इक line दो करने है यह इस तरीके से अभी जो curve का area है वो यहां से देना है जैसे हम लोग यहां पर जो center का हिस्सा है वो curve देते हैं यहां पर इसको curve देना है यहां से इस तरीके से इसको curve देना है और बागी का जो सारा process वही रहेगा कुछ अलग नहीं है यह हमारा color इतना ही आगे आएगा यह half color कह दीजिए आपकी जो मजी है आपो कहिए और जो back का हिस्सा है वो इतना रहेगा जैसे हमने measure किया था यह वाला है back का हिस्सा और यह रहेगा यह आप देख चुके हैं तो इसमें कुछ अलग नहीं है यह भी half inch यहां से लिया है यहां से 0.25 लिया है और यह जो line है 1.25 क्योंकि 1.5 में से 0.25 less करते हैं तो 1.25 की line draw करते हैं देखते हैं हमारा नहेरू collar या mandaren collar जो बोलते हैं वह कैसे draft कराते हैं एक चीज़ दीखिए is mandaren collar यह जैसे half collar को भी chinese collar भी कहते हैं या फिर जैसे कि अभी मंदरीन कॉलर, यह नाम शायद पूरा प्रपर सही नहीं हो, पर यह जो नाम है वो चाइना से आया है, वहां कि जो साही गाउंस होते थे, तो वहां यह जो कॉलर इस तरह से यूज आते थे, तो यह नाम उस अकॉलरिंग पढ़ा है, और हमारे इंडिया में तो नहरू जैकिट्स जो गुरता वगरा तो उनमें जो कॉलर होते थे वो नहरू कॉलर कहलाते हैं यह ओवरलैप होते हैं यानि कि आगे सी जो हिस्सा होता है एक दूसरी के उपर वो बटन आग बटन होल्स होते हैं तो आपको जो नेकलाइन है उसका हाफ लेना है तो आप जो भी बना रहे हैं उसका हाफ लेना है तो सपोस हम लेते हैं 7 इंच पर एक मार्ग देते हैं ठीक है आभी जो विट्थ है नहरू कॉलर की वो हमेशा टू इंच के होती है जैनस के लिए होता है ये चीज थोड़े बड़े बड़े कॉलर और कई बार हम लोग डेडी में भी जब कॉलर बड़े बड़े डालते है तो आपकी मर्जी है आप लेना चाहते हैं इतना तो टू इंच पर तू इंच की विद्ध हो गी हमारी इस तरह के से और हमें यह बाकिस की जो लाइन डौ करने है यह हो गया नए रुखालों के लिए अभी हमें यह जो हिस्सा है वो फोल्डिड ही रहेगा और यह रहेगा हमारा ओपन हिस्सा देखे अभी इस इस कॉलर का जो सेंटर का हिस्सा है यहां पर तेंड हाफ इंच पर एक मार्क देना है यह सेंटर का हिस्सा है यहां से हमें लेना है पॉइंट सेवन फा इंच पर एक मार्क पॉइंट सेवन फा इंच उसकी बागी जो लाइन है यहां से आपको हाफ इंच पर एक और लाइन ड मैं एक दॉट दॉट पर लाइन रो करते हूं यह इस तरह के से अभी देखिए यहां पर हमने 0.75 पर एक बांग दिया है अभी यह जो लाइन 1.5 पर हमने ट्रॉट की है ओपर तो यहां यह जो लाइन इसको स्ट्रेट कर देजी और यहां से हमें लेना है 1.5 पर एक मांग यह हमारा 1.5 पर मांग है इसको यहां से मिला देना है इस पॉइंट को इस पॉइंट से मिलाना है और यह जो हिस्सा है इससे मिला यह कर ले जाते हुए यह हुआ इक अभी यहां पर भी यह इस इससे को यहां से मिलाना है यह जो सेंटर का इससा है वहां से कव ले जाते हुए मिलाना तो यह हो गया है हमारा नहरु कॉलर यह इस तरीके से रहेगा पिछली एक बार कट करते हैं रहेगा हमारा नहरु कॉलर यह इस तरीके से अब देखिए जवाब लगाएं तक देखिए यह हमारा नहरु कॉलर यह हमारा है नॉर्मल स्टैंड कॉलर इस तरीके से रहेगा यह जो आगे से थोड़ी सी इसकी विथ तोड़ी ज्यादा रहती है और जो फ्रंट में आता है वो कम होती है इसकी थोड़ी सी विथ पॉइंट तो फाइंच तक और कॉलर इस तरीके से हैं यह जब हम करते हैं तो इस ततएके सकी ते इससे और यहारी किया जो हमारा विथ थो पॉद पॉद देखिए यहांद कॉलर शेयो फाम हर यहांद कि दूरी रहे और बिल शेंगें कुछ भी डिफिकल्टी वाली बात नहीं है कि कुछ ज्यादा हाड है या ऐसा कुछ और अगर आपको कुछ सवाल है इसके रिलेटेग तो कमेंट कीजिए वीडियो पसंद आया है तो लाइक जरूर कीजिए सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो सब्सक्राइब कीजिए आपको फ्यूचर में बहुत अच्छी टुटोर्स मिलेंगे थैंक यू सो मच